गुड आफ्टरनून नाइन्थ क्लास, शुभ मध्याह्न। नाइन्थ क्लास आजकल हमारी व्यंजन संधि चल रही है, जो हमारी लास्ट कल जो हमने पढ़ा व्यंजन संधि में वो थी अपदांत जत्व संधि। आज जो तीसरी संधि है, ये सारे हम जो पढ़ रहे हैं वो हमारे सब संधि, ये सब व्यंजन के अंतर्गत आती है, ठीक है। व्यंजन संधि के ही भेद हम पढ़ रहे हैं। अगला है हमारा चत्व संधि, ठीक है। तीसरा हमारा चतु चत्व चत्र संधि, ठीक है। चत्र संधि में क्या होता है, जब वर्ग के पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे वर्ण के बाद वर्ग का पहला, दूसरा वर्ण अथवा श, स, श हो तो पहले वर्ण के स्थान पर उसी वर्ण का पहला वर्ण हो जाता है, तब चत्र चत्र संधि होती है। जी ठीक है। चतुर संधि क्या होती है, यहाँ पे भी वर्ग जो भी हम मैंने कहा था व्यंजन संधि में हमको वर्ण याद होने चाहिए। वर्ग मैंने आपको कल भी बताया, इसमें क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, प वर्ग, है ना, ये हमें याद होने चाहिए व्यंजन संधि के लिए, तो ही हम व्यंजन संधि को कर पाते हैं, है ना। तो जब ये कह रहा है परिभाषा में, जब वर्ग के पहले, दूसरे, तीसरे, वर्ग के पहला, जैसे क वर्ग है, क वर्ग क्या है पहला, ख, इसके बाद क्या आ रहा है क वर्ग में ख, दूसरा, फिर ग, क वर्ग के ये तीनों वर्ण है ना, क ख ग, और चौथे घ भी आ गया, चौथा वर्ण, क वर्ग का चौथा वर्ण भी आ गया, क ख ग घ, चौथा वर्ण आ गया। वर्णों के बाद, इन वर्णों के बाद या क वर्ग हो सकता है, यहाँ पे तो थ द ध नौ भी हो सकता है, चौ छ ज ज यो भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। मैंने एक उदाहरण के लिए आपके आपके लिए क वर्ग दिया है, है ना। तो जब वर्ग के पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे वर्ण के बाद वर्ग का पहला, इसके बाद, ठीक है, वर्ग का पहला दूसरा वर्ण अथवा या वर्ग का पहला, ठीक है, पहला दूसरा वर्ण अथवा सौ श श हो तो पहले वर्ण के स्थान पर, पहले वर्ण के स्थान पर उसी वर्ण का पहला वर्ण हो जाता है, तब चत्व संधि होती है। चत्व संधि में क्या होता है कि पहले जैसे हमने संधि विच्छेद करे, यहाँ देख लीजिए मैंने इतना समझाया आपको। अब जैसे हमारा शब्द पूछा है सत्कारः, सत्कारः में हमारी जो संधि विच्छेद हुई वो हुई सदधनकारः। अब हमने देखना ये है कि जब ये कह रहा है जब वर्ग के पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे वर्ण, दो जो शब्द है वो कौन सा वर्ण है, तीसरा वर्ण है, तो थ द, तो सॉरी तो, थ और दो, ये कौन सा वर्ण है? तीसरा वर्ण है है ना? दो जो शब्द है वो कौन सा वर्ण आया यहाँ पे? तीसरा वर्ण आया। दो क्या है? तीसरा वर्ण है है ना? जब वर्ग के पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे वर्ण के बाद वर्ग का पहला, दूसरा वर्ण अथवा वर्ग का पहला, यहाँ पे क क्या है? क वर्ग का पहला ही वर्ण है है ना? वर्ण अथवा या पहला हो या दूसरा हो अथवा सौ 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 हो, या तो सौ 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 हो, तो पहले वर्ण के स्थान पर, पहले वर्ण के स्थान पर उसी वर्ण का पहला वर्ण हो जाता है। जो ये दिए गए हैं इन वर्णों के स्थान पर, इन वर्णों के स्थान पर, पहले वर्ण के स्थान पर उसी उसी वर्ण का पहला वर्ण हो जाता है। अब कैसे पहला वर्ण होता है? सद है तो, थ, द, है ना? तो द ये तीसरा है, इस तीसरे वर्ण का पहले वर्ण के स्थान पर जो ये वर्ण है इसके स्थान पर वर्ण का पहला वर्ण तो, थ, द, इस द का क्या हो गया है? पहला वर्ण तो हो गया है, सत आधा तो आया है ना। तो तो क्या है? द का पहला वर्ण है, तो द का पहला वर्ण क्या है? तो है। तो हम जब तक परिभाषा याद नहीं करेंगे तब तक हम ये व्यंजन संधि को नहीं समझ पाएंगे। आए समझ में? ये कह रहा है जो ये वर्ण है इस इस वर्ण के स्थान पर पहला वर्ण हो जाता है। पहला वर्ण तो है, फिर थ है, फिर द है। तो पहला वर्ण क्या है हमारा? तो है। द का पहला वर्ण क्या आया? थ आया। तो उस थ को हमारा कहाँ पे हो जाएगा? संधि करते हुए यहाँ पे हमारा तो आ गया, सत। सत द को हमारा क्या बन गया? तो बन गया, पहला वर्ण बन गया। द ती, तीसरा था, तीसरे को हमारा क्या बन गया? पहला वर्ण बन गया तो। आया समझ में? अगला है युयुद। युयुद। अब द का हमारा तीसरा वर्ण क्या है? ठीक है, जब वर्ग के पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे वर्ण के बाद त, थ, द, द क्या है? चौथा वर्ण है, इसके स्थान पर भी पहला वर्ण हो जाता है त, थ। तो त ही पहला वर्ण है द के स्थान पे भी। युयुत्सा, तो आधा आ गया यहाँ पे भी। ठीक है, तो इस द का पहला वर्ण आ गया हमारा त।
ठीक है, सा सेम रहा। अगला है उतदंथानम, उत्थानम, ठीक है। अब यहाँ पे कह रहा है जब वर्ण के पहले, यहाँ पे खुद ही पहला है तो, और यहाँ भी क्या आ जाएगा, पहला ही आ जाएगा, क्योंकि पहले वर्ण के स्थान पर भी उसी वर्ण का पहला वर्ण हो जाता है। समझ में, पहला का पहला ही आएगा, ठीक है। अगला है लबधनस्यते, लब लपस्यते, ठीक है। तो प फ ब, प फ और ब, ब यहाँ पे कौन सा वर्ण है, तीसरा वर्ण है। तीसरा का हमारा पहला वर्ण हो जाता है प, जो यहाँ पे आधा आ गया प, लपस्यते, ठीक है। इसी प्रकार से अगले वर्ण दिग्धन पालः, दिग्पालः, दिग्पालः, ठीक है। यहाँ पे दिक्पालः, दिग्धन पालः, दिक्पालः, ठीक है। क का पहला वर्ण क्या होगा, क ही होगा, जो यहाँ पे आ गया है, ठीक है। अगला है उत्दन पन्नः, उत्पन्नः, तो का पहला वर्ण तो ही है, ठीक है। तत्धन परा सेम आएगा, तत् परा, ठीक है। अगला है एतद धन कृतम, एतत् कृतम, सेम पहला वर्ण है तो यहाँ पे भी पहला ही आएगा। तो ध्यान से हमको परिभाषा देखनी है। ये थी हमारा, हमारी चतुर चतुर संधि, ठीक है। अगली संधि है हमारी व्यंजन संधि में, अगली संधि है अनुस्वार संधि, ठीक है। अनुस्वार में मैंने आपको बताया भी, अनुस्वार का चिन्ह हमारा क्या होता है, एक गोला होता है ना अनुस्वार। ये क्या है, एक अनुस्वार है। हलंत क्या है, ये है। तो संधि हमारी क्या चल रही है, अनुस्वार संधि, ठीक है। अगली व्यंजन संधि में है अनुस्वार संधि। अनुस्वार संधि में क्या होता है, जब पदांत में मौ के बाद, जब पदांत में मौ के बाद कोई व्यंजन आता है, जब पदांत में मौ के बाद कोई व्यंजन आता है, क ख व या घ, कोई भी व्यंजन आता हो, आता है, तब मौ अनुस्वार हो जाता है। परंतु जब मौ के, जब मौ हलंत है उसके बाद कोई व्यंजन आता है तो मौ क्या हो जाता है, अनुस्वार हो जाता है। मौ इस प्रकार का रूप ले लेता है, अनुस्वार हो जाता है। परंतु किसी स्वर के आकर वह स्वर में मिलकर पूर्ण रूप ले लेता है, ठीक है। स्वर में मिलकर के वह क्या लेता है, पूर्ण रूप ले लेता है, ठीक है। किस प्रकार से हम संधि करते हैं, जैसे है रामम वंदे, रामम धन वंदे, है ना? तो रामम मौ हलित है, मौ हलित के बाद क्या है? वो क्या है हमारा? विसर्ग है। तो जब विसर्ग आएगा तो वहाँ पे क्या हो जाएगा? मौ अनुस्वार हो जाएगा। जैसे इस प्रकार से अगर मौ हलित के बाद, जैसे मौ हलित है, इसके बाद वो क्या है? व्यंजन है। अब ये जो मौ है, व्यंजन आया है इसके आगे, तो मौ क्या हो जाएगा? हलित हो जाएगा। मौ क्या हो जाएगा? सॉरी, अनुस्वार हो जाएगा। ये रामम वंदे, जो ये मौ था, यहाँ का रामम था, वो रामम में अनुस्वार हो गया है। पढ़ेंगे हम उसको भी रामम, ठीक है। यहाँ भी रामम वंदे है और वहाँ भी अनुस्वार लग करके हमारा ये शब्द भी क्या हो रहा है? रामम। जब मौ हलित के बाद यहाँ क्या आएगा? व्यंजन आएगा, तब अनुस्वार होगा, ठीक है। जैसे रामम वंदे। अगला है रामम अपि। अब अपि क्या शब्द है? अ जो शब्द है हमारा क्या है? स्वर है। और शब्द क्या है हमारा? स्वर है, है ना। तो रामम धन अपि, जब और जहाँ पे स्वर आएगा तो वह पूर्ण रूप ले लेगा। जैसे रामम धन अपि, है ना, तो रामम राम लिखा और यहाँ पे पूर्ण रूप ले लिया मपि। जब मौ प्लस अ को मिलाते हैं तभी क्या बनता है? मौ बनता है। जब हम वर्ण विच्छेद वर्ण संयोजन कर रहे थे वहाँ पे मैंने बताया, जैसे म अ, तभी तो मौ बना पूरा, मौ के बाद उच्चारण क्या है? अ है, तभी तो मौ बना, है ना। तो ये क्या ले लेता है? स्वर पूर्ण रूप ले लेता है। सीधा से सीधा हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? रामम मपि, ठीक है, रामम मपि और मौ को मिला करके क्या बन गया? मौ बन गया, रामम मपि, पूर्ण रूप ले लिया, कोई अनुस्वार नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे क्या है? स्वर है। इसी प्रकार अहम धन इति, ई भी स्वर है तो अहम मिति हो जाएगा, ई की मात्रा लग जाएगी मौ में और क्या हो जाएगा? मिति, ठीक है, अहम मिति, ठीक है। फिर है विद्यालयम अस्ति, तो विद्यालयम मौ के बाद भी यहाँ पे स्वर है तो विद्यालयम अस्ति हो जाएगा, और मौ को मिलकर के ही और, और मौ को मिलकर के ही एक शब्द बनता है मौ, औ उसमें भी जुड़ा होता है, पूर्ण रूप ले लिया मस्ती, ठीक है। फलम धन तत्र, अब तो यहाँ पे क्या है? विसर्ग है, तो फलम धन तत्र हो जाए, फलम तत्र हो जाएगा, ठीक है, ये अनुस्वार हो गया मौ, ठीक है। फिर बालकम इति है, बालकम मिति, पठितुम इच्छति, पठितुम मिच्छति पूर्ण रूप, हसितुम बिना, हसितुम बिना हो जाएगा, यहाँ पे मौ हलित का यहाँ अनुस्वार आ जाएगा। शिवम धन पूजयति, शिवम पूजयति अनुस्वार हो जाएगा, ठीक है। अगला है अनुस्वार परस, परस वर्ण संधि, ठीक है। अभी अनुस्वार संधि पढ़ा, अब अनुस्वार परस वर्ण संधि किस प्रकार से? पूर्व संधि के अनुसार, पूर्व संधि के अनुसार, ठीक है, अनुसार अनुस्वार के बाद यही यही प्रत्यय, ठीक है, प्रत्यय, यही प्रत्यय तथा श श श ह को छोड़कर सभी वर्ण हो तो अनुस्वार को वर्ग का पांचवा वर्ग का पांचवा वर्ण हो जाता है, वर्ग का पांचवा वर्ण हो जाता है, वर्ग का पांचवा वर्ण हो जाता है। किस प्रकार से? जैसे साम है, ठीक है, साम पूर्व संधि के अनुसार अनुस्वार के बाद यही तथा श स स ह को छोड़कर सभी वर्ण हो तो अनुस्वार को वर्ग का पांचवा वर्ण हो जाता है, अनुस्वार का पांचवा वर्ण हो जाता है। त, थ, द, ध, न, ठीक है। साम है, साम अनुस्वार है ना, तो अनुस्वार के बाद जो तो वर्ग का है, तो वर्ग का पांचवा वर्ण हो जाएगा यहाँ जो पीछे है, इसके बाद अगर यही हो तो, ठीक है, यही प्रत्यय के अनुसार अगर पांचवा वर्ण क्या है, तो, थ, द, ध और नौ, नौ क्या है हमारा पांचवा वर्ण है, किसका, तो वर्ग का। इसका मतलब पांचवा वर्ण हो जाता है, जैसे है नौ, शांत हो गया। अगला है सम धन दी, है ना, सम धन दी, तो यहाँ पे भी क्या हो गया है, पांचवा वर्ण, तो थ द ध नौ, तो का क्या हो गया, पांचवा वर्ण, दो चौथा था और पांचवा क्या था, नौ था, तो तो वर्ग का पांचवा वर्ण हो गया नौ, ठीक है। संधि, समधन धी संधि। फिर है सम धन बंध संबंध, ठीक है, संबंध, ठीक हो गया। प फ ब भ म, ये वर्ण है हमारे प फ ब भ म, ठीक है। तो यहाँ पे जो म शब्द है वो क्या है, पांचवा वर्ण है प वर्ग का, और ब भी प वर्ग में ही आता है, ठीक है। अगला है समधनपति, संपति, ये प वर्ग का ही है। गमधन गा, गंगा, ठीक है। तो इस प्रकार से पहले हम परिभाषा याद कर लें, उसके बाद ही हम व्यंजन संधि को याद कर सकते हैं किस प्रकार से कहाँ पे बनाना है, मैंने इतना समझा दिया, ठीक है।